Statue Of Unity के सीईओ उदित अग्रवाल जी हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से बात करेंगे। सर, लगातार स्टैच्यू ऑफ नर्मदा की तरफ सैलानियों का जो, जो संख्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है। पिछले साल लगभग 35 लाख जितने सैलानी Statue Of Unity, यूनिटी तक पहुंचे थे। कितना आंकड़ा इस साल पहुंचने की उम्मीद है? और पिछले अगर 23 तारीख से लेकर बात करें, christmas भी है, न्यू ईयर का भी सेलिब्रेशन है, बड़ी संख्या में लोग इस तरफ आते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्या उम्मीद लगाई है आपने भी?
देखिए, 2018 में जब Statue Of Unity का लोकार्पण हुआ, उसके बाद 2018 के बाद 2019 में यहाँ पर 10 नए अट्रैक्शंस आए, उसके बाद अथॉरिटी का निर्माण हुआ और आज जाके 2023 का जब अंत हो रहा है तो ये जगह में लगभग 30 जितने अट्रैक्शंस हम ऑलरेडी बना चुके हैं, एक्टिविटीज़ इतनी हो गई हैं। और आज तक 2018 से अभी देखें तो लगभग पौने दो करोड़ टूरिस्ट जो हैं Statue Of Unity एरिया में आ चुके हैं। इस साल जो हम देख रहे हैं, पिछले साल से ज़्यादा टूरिस्ट Statue Of Unity आ रहे हैं। हमने नए अट्रैक्शंस भी शुरू किए हैं, यात्रिकों के लिए सुविधाएं बढ़ाई गई हैं, नई बसेस ऐड की गई हैं, इलेक्ट्रिक बसेस हैं, सुंदर बसेस हैं, खाने पीने की सुविधाओं में बढ़ोतरी हो रही है, फिर लोगों के यातायात के लिए फ़ायदा हो रहा है, आसपास से कनेक्टिविटी बेटर होती जा रही है, ट्रेन्स बढ़ रही हैं। सो ये सबको देखते हुए और जो पूरा यूज़र एक्सपीरियंस जो अथॉरिटी की तरफ से अच्छा लोगों को दिया जा रहा है, उस सबको मद्देनज़र रखते हुए इस बार देखा जाए तो 23 से लेके 23 जब को हम बोलते हैं कि christmas का जो christmas ईव से पहले का एक दिन पहले से लेके अभी तक हमारी गिनती है कि लगभग 4 लाख जितने लोग तो Statue Of Unity में आ जाएंगे। And yes, we are seeing कि इस बारी फुटफॉल ज़्यादा है एंड इसलिए भी है क्योंकि यूज़र एक्सपीरियंस अच्छा है लोगों का। uh, लोगों को इतने जब हमारा अभी तक का मैक्सिमम अस्सी हज़ार जितना uh, जो फुटफॉल हमारा एक दिन में रहा, इंक्लूडिंग पीपल जो अट्रैक्शंस में नहीं गए बट दे मूव्ड अराउंड, आसपास घूमे, आसपास के एरिया से, इसको मिला के जो ये आंकड़ा बनता है, तब भी हमारे पास कुछ भी कंप्लेंट नहीं थी एंड एवरीबडी वाज हैप्पी, सब लोग खुश होके यहाँ पर अच्छा समय निकाल के गए। तो एक पानी, नेचर और यूनिटी इन डाइवर्सिटी के मैसेज का ये जो एक बहुत अच्छा संगम यहाँ पर है, इसको टूरिस्ट देश विदेश से आके एंजॉय करते हैं। आने वाले समय में लोगों की जो सुविधाएं हैं, लोगों का जो एक्सपीरियंस है, उसके अंदर और भी ज़्यादा हम लोग बढ़ोतरी देंगे, उसमें और ज़्यादा सुधार लाएंगे और फिर इसी तरह से Statue Of Unity ग्रो करता रहेगा।
सर, christmas की बात करें तो उसके सेलिब्रेशन के लिए लोग आए हैं, न्यू ईयर आ रहा है उसके सेलिब्रेशन के लिए भी लोग आ रहे हैं, अलग-अलग जो पर्यटन स्थल भी हैं वहाँ पे भी भीड़ देखी जा रही है। क्या पुलिस का संख्या बल कहीं बढ़ाया गया है? कितनी पुलिस फोर्स लगाई गई है Statue Of Unity में?
तो Statue Of Unity में चार किस्म की फोर्सेस ऑलरेडी कार्यरत हैं। डिस्ट्रिक्ट पुलिस अपना यहाँ पर काम करती है, उसके बाद statue of unity tourist police अलग से हमारे पास अपना महकमा है। डैम की सिक्योरिटी के लिए हमारे पास स्टेट रिजर्व पुलिस एसआरपी की टुकड़ी है जो यहाँ पर रोड्स के ऊपर रहती है। इसके अलावा स्टैचू के लिए डेडिकेटेड एक स्पेशलाइज्ड फोर्स सीआईएसएफ जो है वो यहाँ पर है। सो एज सच हमें महकमा बढ़ाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है, but with just good management of already हमारे पास जितना महकमा था उससे हम अच्छे से मैनेज कर रहे हैं। एंड Statue Of Unity की एक यही विशेषता है और ये एक विडंबना भी है कि एक साथ हमारे पास आते तो अस्सी हज़ार लोग आते हैं और लीन सीज़न में हमारे पास छः सात पाँच हज़ार इस तरह से होता है। सो वी गियर्ड अप। अब हमारे पास सिस्टम्स हैं कि हम लीन पीरियड में उस हिसाब से अपने आप को लीन कर लेते हैं और जब बहुत ज़्यादा फुटफॉल होता है so we all stand up, we all rise up to the occasion और हम सब मिलके जो भी फुटफॉल आता है हम उसको हैंडल करते हैं।
सर, जो भी टूरिस्ट यहाँ पे पहुँच रहे हैं new year celebration के लिए बड़ी संख्या में, उनके लिए क्या मैसेज रहेगा? क्योंकि न्यू ईयर का सेलिब्रेशन नाइट सेलिब्रेशन है और दिन में हम देख रहे हैं बड़ी संख्या में लोग हैं, नाइट में किस तरह से सारी चीज़ों को आप संभाल के चलेंगे? क्योंकि अभी तो जो लोग हैं अलग-अलग पर्यटन स्थलों पे दिख रहे हैं, रात्रि के दरमियान किस प्रकार से बंदोबस्त रहेगा?
रात्रि के दरमियान Statue Of Unity अपने अट्रैक्शंस देता है। यहाँ पे यहाँ पर बहुत सुंदर लाइटिंग है, हमारे रात के अट्रैक्शंस हैं जिसमें नर्मदा आरती है, जिसमें हमारे ग्लो गार्डन है। इस सब को ध्यान में रखते हुए हमारा एक नाइट टूर हमने शुरू किया है। ऑब्वियसली न्यू ईयर्स इस रात एक शाम को लोग ज़्यादा एंजॉय करते हैं, तो जितने भी लोग यहाँ पर आ रहे हैं, जहाँ पर रुके हुए हैं, यहाँ पर होटल्स जो हैं हमारे ज़्यादातर होटल्स और टेंट सिटीज़ हैं, उन्होंने अच्छे अच्छे पैकेजेस दिए हैं, वो काफ़ी कार्यक्रम भी आयोजन कर रहे हैं। हमारी अपेक्षा है कि उसके लिए भी काफ़ी लोग आ रहे हैं जो कि इन होटलों में रह रहे हैं और वहाँ पर एंजॉय करेंगे। बाहर जो आएंगे कॉमन एरियाज़ में, पब्लिक एरियाज़ में जो आएंगे, उनके लिए ऑब्वियसली सिक्योरिटी हमारे लिए पैरामाउंट इंपॉर्टेंस है, सिक्योरिटी की पूरी व्यवस्था है। इसके अलावा जिस तरह से statue of unity common areas जो हैं लोगों को सुविधाएं देती हैं वैसी देती रहेंगी।
कितने बजे तक सारी चीज़ें खुली रहेंगी और रात को कितने बजे तक पर्यटकों को बाहर की तरफ घूमने का, सेलिब्रेशन करने का वक्त दिया जाएगा?
उसमें अभी कुछ हमारे निर्णय नहीं लिया गया है। हम जितना पहले जो रेगुलर टाइम है, टाइम वही फॉलो होगा। जिसको एंजॉय करना है वो अपने जहाँ पर ठहरे हुए हैं वहाँ पर एंजॉय करेंगे।
सर, क्या उम्मीद है, अब तो दो ही दिन बचा है, कितना फुटफॉल हो जाएगा इस पूरे साल का?
हमें हमारी गिनती है पैंतालीस और पचास लाख के बीच में इस साल फुटफॉल जाना चाहिए।
तो पिछले साल करीब 35 लाख सैलानी Statue Of Unity तक पहुंचे थे और इस साल उम्मीद जताई जा रही है कि ये जो संख्या है वो 50 लाख तक पहुंच सकती है। सेलिब्रेशन के लिए बहुत बड़ी संख्या में लोग यहां आ रहे हैं और दिन प्रतिदिन जो सैलानियों की संख्या है Statue Of Unity की तरफ बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। कैमरा पर्सन प्रीतेश रावल के साथ अतुल तिवारी, आज तक, Statue Of Unity.